इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Vintor 4000 Injection एक दवा है जो आपके अस्थि मज्जा को अधिक लाल रक्त कोशिकाओं का उत्पादन करने में मदद करती है। इसका उपयोग गुर्दे की बीमारी के कारण होने वाले एनीमिया के एक प्रकार के इलाज के लिए किया जाता है। इसका उपयोग कैंसर कीमोथेरेपी के कारण होने वाले एनीमिया के इलाज के लिए और एचआईवी के इलाज के लिए दवाएं लेने के लिए भी किया जाता है। Vintor 4000 Injection त्वचा के नीचे या नस में इंजेक्शन द्वारा दिया जाता है, जो आपके डॉक्टर द्वारा तय किया जाएगा। आमतौर पर इंजेक्शन एक नस या डॉक्टर द्वारा दिए जाते हैं। खुराक आपके शरीर के वजन और आपके एनीमिया के कारण पर निर्भर करता है। उपचार से पहले और उपचार के दौरान आयरन की खुराक इस उपचार को और अधिक प्रभावी बना सकती है। Vintor 4000 Injection को फ्रिज में रखने की ज़रूरत है, लेकिन कमरे के तापमान पर इस्तेमाल किया जाता है। इस दवा को लेने के सबसे आम दुष्प्रभावों में मतली, उल्टी, बुखार और रक्तचाप में वृद्धि शामिल है। यह फ्लू जैसे लक्षण भी पैदा कर सकता है, जैसे सिरदर्द, थकान, चक्कर आना और दर्द और दर्द। उपचार की शुरुआत में ये दुष्प्रभाव सबसे आम हैं, लेकिन यदि वे बने रहते हैं तो आपका डॉक्टर उन्हें रोकने या कम करने के तरीके सुझा सकता है। अपने चिकित्सक को तुरंत बताएं यदि आपको दौरे, फिट बैठता है, सहित कोई गंभीर दुष्प्रभाव मिलता है। कभी-कभी यह दवा गंभीर रक्त के थक्कों का कारण बन सकती है, जिन्हें तत्काल चिकित्सा ध्यान देने की आवश्यकता होती है। यदि आप अनियंत्रित उच्च रक्तचाप, हृदय रोग या गठिया, जोड़ों के दर्द की बीमारी से पीड़ित हैं, तो Vintor 4000 Injection का उपयोग करने से पहले आपको अपने डॉक्टर को बताना चाहिए। आपको उसे यह भी बताना चाहिए कि आप कौन सी अन्य दवाएं ले रहे हैं, यदि वे इस उपचार को प्रभावित करती हैं। आपको या आपके डॉक्टर को इस उपचार के दौरान अक्सर आपके रक्तचाप की जांच करनी चाहिए। आपको यह सुनिश्चित करने के लिए अन्य नियमित चिकित्सा परीक्षणों की भी आवश्यकता हो सकती है कि यह दवा हानिकारक प्रभाव पैदा नहीं कर रही है। यह ज्ञात नहीं है कि यह दवा एक अजन्मे बच्चे को नुकसान पहुंचाएगी या नहीं। अपने डॉक्टर को बताएं कि क्या आप गर्भवती हैं, गर्भवती होने की योजना बना रही हैं या स्तनपान करा रही हैं। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।